Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और आज हम पढ़ने वाले हैं उत्तराखंड के प्रमुख व्यक्तित्व और उनके उपनाम। ठीक है, आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आज जो मैं टॉपिक पढ़ा रही हूँ इसको ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। मुझे पता है बच्चे क्या करते हैं जनरली कि एक पेपर जैसी आता रहता है वो स्क्रीनशॉट लेके आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन क्या होता है कि जब हम इस चीज को समझा रहे होते हैं तो स्क्रीनशॉट में तो वो चीजें नहीं आएंगी ना, तो इससे क्या होता है कि हमारी बहुत सारी चीजें छूट जाती हैं। तो आप लोगों से मेरी हमेशा और ऑलवेज एक ही रिक्वेस्ट होती है कि वीडियो को समझ के पूरा देखिए। ठीक है, कोई कंफ्यूजन होता है तो कमेंट बॉक्स हमेशा आप लोगों के लिए खुला है, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम है। साथ ही अगर आप देखेंगे ये टॉपिक बहुत सारे जगह से आपने देखा होगा, पढ़ा होगा, पढ़ते होंगे, लेकिन हमें क्या करना है, हम कंफ्यूज क्या होते हैं इसमें कि व्यक्ति और उपनाम में कंफ्यूज होते हैं कि इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं। ठीक है, तो हम इसको क्या करेंगे, समझते हुए चलेंगे कि इसको ऐसा क्यों कहते हैं। ठीक है, किसी का तो डायरेक्ट बता दूंगी कि इसको ये उपनाम से जाना जाता है, लेकिन बेसिकली मेरा यहाँ पे रहेगा कि हम समझते हुए चलेंगे। ठीक है, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखेंगे, स्किप नहीं करेंगे। वैसे तो आपको ये लिस्ट जो मैं दूंगी वो हर बुक में मिल जाएगी, वो कोई बहुत बड़ा इश्यू नहीं है। इश्यू क्या है, समझने का है। चलिए, और मैं आपको बता दूं कि जो हम पढ़ेंगे वीकली, हम एक क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करेंगे, साथ ही हम लोग करंट अफेयर भी करेंगे और टॉपिक वाइज टॉपिक, चाहे उत्तराखंड हो, पॉलिटी हो, हिस्ट्री हो, उसके हम टॉपिक वाइज टॉपिक करते रहेंगे। ठीक है, तो आज के जो हमारा टॉपिक है वो है उत्तराखंड के व्यक्ति और उनके उपनाम। चलिए, पहले हम सबसे पहले देख लेते हैं इंद्रमणि बडोनी को। अब देखिए, इंद्रमणि बडोनी का जो स्थान है वैसा ही है जैसे स्वतंत्रता आंदोलन था जो हमारे देश का, भारत का, उसमें गांधी जी की जो भूमिका थी वैसी ही भूमिका उत्तराखंड राज्य निर्माण में इंद्रमणि बडोनी की है। ठीक है, और इसीलिए उनको क्या कहा जाता है, उत्तराखंड का गांधी कहा जाता है। ठीक है, इंद्रमणि बडोनी की बात करेंगे तो इन्होंने भी आमरण अनशन किया और ठीक उसी प्रकार से शांतिपूर्वक तरीके से आंदोलन किया जिस प्रकार से गांधी जी करते थे। ठीक है, और इनको क्या कहा जाता है, इसीलिए उत्तराखंड का गांधी कहा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं विश्वेश्वर दत्त सकलानी। विश्वेश्वर दत्त सकलानी की बात करेंगे तो इन्होंने अपने पूरे जीवन काल में 50 लाख से भी ज्यादा वृक्ष लगाए। ठीक है, 50 लाख से भी ज्यादा पेड़ पौधे लगाए। और टिहरी में जो सकलानी घाटी है वो पहले बंजर घाटी हुआ करती थी, पूरा बंजर क्षेत्र था वो। आज की डेट में देखेंगे तो पूरे वृक्ष लगे हुए हैं और हरी भरी घाटी है वो। ठीक है, कारण विश्वेश्वर दत्त सकलानी के कारण। ठीक है, तो इसीलिए अब इन, इन्होंने जब इतने वृक्ष लगाए उत्तराखंड में तो इनको क्या नाम दिया गया, उत्तराखंड का वृक्ष मानव मानव कहा गया विश्वेश्वर दत्त सकलानी को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं कुंवर सिंह नेगी। कुंवर सिंह नेगी को कहा जाता है उत्तराखंड का हातिम ताई। अब उत्तराखंड का हातिम ताई इनको इसलिए कहा जाता है, इन्होंने क्या किया कि ब्रेल लिपि पर काम किया, ठीक है। जो ब्रेल लिपि होती है, ब्रेल लिपि के विकास में इनका बहुत बड़ा योगदान है। और पता है आपको ब्रेल लिपि का यूज किसमें होता है, जो नेत्रहीन होते हैं उनको पढ़ने और समझ लिखने के लिए जो प्रयोग किया जाता है, ठीक है, जिस लिपि का, उसे ब्रेल लिपि कहते हैं। इसके लिए कुंवर सिंह नेगी को बहुत सारे सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका था और साथ ही इनको कहा जाता है गढ़वाल का हातिम ताई, मुकुंदी लाल ने इनको कहा था, ठीक है, गढ़वाल का हातिम ताई। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं तीलू रौतेली। तीलू रौतेली के बारे में आप जानते हैं कि इनको कहा जाता है गढ़वाल की झांसी की रानी या इनको कहा जाता है लक्ष्मीबाई, ठीक है, झांसी की रानी और लक्ष्मीबाई इनका उपनाम है, ठीक है। तीलू रौतेली की बात करेंगे तो मात्र पंद्रह वर्ष की उम्र में ये रणभूमि में उतरी और आप देखेंगे कि 22 वर्ष में कत्यूर कत्यूरी राजाओं से लड़ते हुए कत्यूरी राजाओं से इनका युद्ध हुआ था और कत्यूरी जो एक सैनिक सैनिक था उसने इस इनकी हत्या की थी, ठीक है। तो आप देखेंगे मात्र सात वर्ष की उम्र में इन्होंने क्या कर दिया, अपना लोहा मना दिया, ठीक है, और अपना नाम स्थापित कर दिया, इतिहास में अपना नाम दर्ज कर दिया, ठीक है। गढ़वाल की झांसी की रानी तीलू रौतेली। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं रानी कर्णावती। रानी कर्णावती को कहा जाता है नागकटी रानी कहा जाता है। कारण क्या हुआ कि जब मुगल सैनिकों ने क्या किया, आक्रमण किया था, तो उस टाइम पे मुगल सैनिक था शाहजहां, ठीक है। तो यहाँ पर जब आक्रमण किया था तो कर्णावती ने क्या किया कि मुगल सैनिकों के नाक काट दिए, ठीक है, उनके नाक काट दिए और इसीलिए इनको क्या कहा गया, नाक कटी रानी की संज्ञा दी गई। किसको, रानी कर्णावती को। रानी कर्णावती जो थी वो महिपति शाह की पत्नी थी और पृथ्वी शाह की संरक्षिका थी, ठीक है, रानी कर्णावती और नाम नाकटी रानी। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं पुरिया नैथानी। जो पुरिया नैथानी थे वो माने जाते हैं कि वो औरंगजेब के समकालीन थे, ठीक है, औरंगजेब के समकालीन थे। और गढ़वाल में जो जजिया कर था, जजिया कर की जो समाप्ति की थी वो किसके टाइम पे, किसने करवाई थी, पुरिया नैथानी ने करवाई थी, ठीक है। इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, गढ़वाल का चाणक्य कहा जाता है। किसको, पुरिया नैथानी को। साथ ही पुरिया नैथानी को उत्तराखंड का चाणक्य भी कहा जाता है, ठीक है। तो गढ़वाल का चाणक्य, उत्तराखंड का चाणक्य दोनों क्या हुए, पुरिया नैथानी हुए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हर्षदेव जोशी, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनका जन्म हुआ था सत्रह सौ सैंतालीस से और इनका जो टाइम पीरियड रहा और मृत्यु हुई थी अठारह सौ पंद्रह में, ठीक है। जन्म अल्मोड़ा में। अब आप देखिए जो हर्षदेव जोशी थे, इनके बारे में देखिए आप, ये रहे चंद वंश से, ठीक है, चंद वंश में दीवान थे ये, उसके बाद गोरखा आए, उनके टाइम पे भी रहे, ठीक है, चंद वंश में रहे, गोरखा में रहे, फिर अंग्रेजों के टाइम जब अंग्रेज आए उनके टाइम में भी रहे। तो बहुत सारे इतिहासकारों ने कहा कि जो कुमाऊं में ये तख्ता पलट हो रहा था, चंदवंश, गोरखा, अंग्रेज, इसमें कहीं ना कहीं जो हाथ था वो हर्षदेव जोशी का था, ठीक है। और साथ ही देखेंगे तो हर्षदेव जोशी ने आठ राजाओं को गद्दी पर बिठाया था, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, आठ राजाओं को गद्दी पर बिठाने का श्रेय जाता है हर्षदेव जोशी को, इसीलिए इनको कुमाऊं का किंग मेकर और चाणक्य कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कुमाऊं का चाणक्य और कुमाऊं का किंग मेकर कहा जाता है, ठीक है। साथ ही अगर आप देखेंगे तो राहुल सांकृत्यायन ने इनको कहा विभीषण की संज्ञा दी। क्या कहा? विभीषण, ठीक है, राहुल सांकृत्यायन ने। इसी के साथ अगर आप देखेंगे तो इनको अंग्रेज कहते थे कि ये क्या थे, स्वार्थी, सॉरी एटकिंसन कहते थे कि ये स्वार्थी और देशद्रोही हैं, ठीक है। एटकिंसन ने क्या कहा? स्वार्थी और देशद्रोही। राहुल सांकृत्यायन ने विभीषण कहा। और सबसे मतलब सारी जगह में सारे राजाओं में इनका क्या रहा, टाइम पीरियड रहा, ठीक है, सबके साथ रहे ये, इसीलिए कुमाऊं का चाणक्य, कुमाऊं का किंग मेकर कहा गया। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं देवी चंद। चंदवंश के राजा रहे देवी चंद। इनको कुमाऊं का विक्रमादित्य कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने इनका जो खजाना था इन्होंने दान में लुटा दिया, ठीक है। ये बना, ये इनके जो दरबारी थे ये इनको सपने दिखाते थे कि आप विक्रमादित्य बन सकते हैं, ठीक है। इसी चक्कर में इन्होंने अपना सारा खजाना लुटा दिया, ठीक है। और इनको साथ ही कुमाऊं का क्या कहा जाता है, मोहम्मद बिन तुगलक, एमबीटी कहा जाता है, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक और कुमाऊं का विक्रमादित्य देवी चंद। नेक्स्ट देख लेते हैं गौरा देवी, ठीक है। गौरा देवी की बात करेंगे तो 1973 74 में वृक्ष कटाव के विरोध में जो चिपको आंदोलन चला था चमोली में, चिपको आंदोलन, ठीक है, और चमोली के कौन से गांव से? रैणी गांव से। हुआ यूं कि चमोली का जो गांव है रैणी गांव, यहाँ पर वन काटने के लिए जब वन विभाग से लोग आए तो गौरा गौरा देवी और उनकी 21 साथियों ने क्या कर दिया, वृक्ष पे चिपक गए, पेड़ों पे चिपक गए वो, ठीक है, और उन्होंने वृक्षों को नहीं काटने दिया। तो इसीलिए उनको किस नाम से जाना जाता है, चिपको वुमेन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं जिम कार्बेट। जिम कार्बेट जो थे वो एक बहुत अच्छे शिकारी, पर्यावरण प्रेमी और महान लेखक थे, ठीक है। बहुत सारी रचनाएं इन्होंने लिखी हैं, इसीलिए इनको क्या कहते हैं, गोरा ब्राह्मण कहा जाता है। 1957 में जो हमारा हेली नेशनल पार्क स्थापित हुआ था, 1936 में हुआ था, जब इसका नाम 1957 में क्या रख दिया गया, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, ठीक है, नेशनल पार्क।
इसका नाम कर दिया गया, ठीक है। साथ ही अगर आप देखेंगे तो 1976 में एक डाक टिकट जारी किया गया इनके नाम पे, किसके? जिम कॉर्बेट के नाम पे, जिन्हें गोरा ब्राह्मण कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हेमंती नंदन बहुगुणा, ठीक है। हेमंती नंदन बहुगुणा को बहुत सारे नामों से जाना जाता है। पहले हम देख लेते हैं कौन कौन से। हिमपुत्र इन्हें कहा जाता है, धरतीपुत्र कहा जाता है, पर्वत पुत्र इन्हें कहा जाता है, ठीक है, पर्वत पुत्र कंफ्यूज नहीं करेंगे, और गढ़वाल का चंदन इन्हें कहा जाता है, ठीक है, गढ़वाल का चंदन। मैं जल्दी जल्दी करवा रही हूँ। चार चीजें, हिमपुत्र, धरतीपुत्र, पर्वतपुत्र और गढ़वाल का चंदन कहा जाता है। हेमंती नंदन बहुगुणा के नाम से आप सब लोग जानते हैं कि गढ़वाल की जो यूनिवर्सिटी है अब केंद्रीय यूनिवर्सिटी हो चुकी है, वो भी इनके नाम पे है, ठीक है। हेमंती नंदन बहुगुणा गरीबों के मसीहा माने जाते थे और साथ ही जो राष्ट्रीय राजनीति है इसमें इनकी बहुत बड़ी भूमिका रही। माना जाता है कि पहाड़ की पगडंडियों से निकलकर राष्ट्रीय राजनीति तक ये पहुंचे थे, ठीक है, और किसानों के बेहद करीब थे, ठीक है। नेक्स्ट है नैन सिंह रावत, ठीक है। नैन सिंह रावत को कहा जाता है, किस नाम से जाना जाता है? मौलिक पंडित इनका उपनाम है, ठीक है। नैन सिंह रावत की बात करेंगे तो ये क्या थे? सर्वेक्षण थे, सर्वेयर जिन्हें बोलते हैं, ठीक है। इन्होंने सर्वे किया था नेपाल के रास्ते से, इन्होंने तिब्बत का जो व्यापार मार्ग है उसका सर्वेक्षण किया था, साथ ही जो ब्रह्मपुत्र नदी है उसका भी नक्शा बनाया था, ठीक है। इसीलिए अंग्रेजों ने नैन सिंह रावत को उपाधि दी थी, कंपेनियन ऑफ इंडियन एम्पायर की उपाधि दी थी, ठीक है। जो मैंने वीडियो पढ़ाया था पिथौरागढ़ वाला, उसमें मैंने इनके बारे में बताया था, ठीक है। तो मौलिक पंडित, मौलिक पंडित इसलिए, पंडित नाम इनका इसलिए लगा कि ये एक टीचर भी थे ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दीपा देवी। दीपा देवी की हम बात करेंगे तो इनको कहा जाता है टिचरी माई। अब टिचरी माई इनको क्यों कहा जाता है कि पहली बात तो ये क्या थी, एक समाज सेविका थी, ठीक है, समाज सेविका, ये एक समाज सेविका थी। और गढ़वाल में पहले क्या होता था कि शराब बनती थी, उसको कहा जाता था टिचरी। तो उसके विरोध में इन्होंने आंदोलन चलाया और शराब बंद करवाई, तब इनका नाम क्या पड़ा, टिचरी माई पड़ा, ठीक है। साथ ही इनको ठगुली देवी भी कहा जाता है, कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है, ठगुली देवी भी इन्हें ही कहा जाता है। साथ ही इन्होंने क्या किया कि हरिद्वार के जो पाखंडी साधु थे उनके खिलाफ आंदोलन चलाया, इसीलिए इनका नाम पड़ा इच्छागिरी माई, इच्छागिरी माई, ठीक है। तो दीपा देवी का नाम टिचरी माई, ठगुली देवी और इच्छागिरी माई। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं मिस कैथरीन हाइलामाइन, ठीक है। और ये कौन थी, गांधी जी की शिष्या थी, ठीक है।
इनको गांधी जी की शिष्या थी और इनको सरला बहन के नाम से जाना जाता था। और साथ ही अगर आप देखेंगे तो कौसानी में जो लक्ष्मी आश्रम है इसकी स्थापना की इन्होंने, ठीक है, लक्ष्मी आश्रम की किसने? मिस कैथरीन हेलामाइन ने, ठीक है, इंग्लैंड से आई थी ये गांधी जी की शिष्या और कौसानी में इनका आश्रम है लक्ष्मी आश्रम और उपनाम क्या दिया गया? सरला बहन, ठीक है। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट देख लेते हैं कफ्फू चौहान, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये देखिए कफ्फू चौहान। आप जानते हैं जो महाराणा प्रताप थे इन्होंने कभी भी अक, अकबर के सामने आत्मसमर्पण नहीं किया, ठीक है। वैसे ही अगर आप देखेंगे तो गढ़वाल में जब अजयपाल का शासन चल रहा था, ठीक है, अजयपाल जब बावन गढ़ों में विजय कर रहे थे तो उसी बीच उन वो देखेंगे तो उप्पूगढ़ था एक, ठीक है, उप्पूगढ़ का जो सरदार था वो था कफ्फू चौहान था, ठीक है। अब अजयपाल ने बहुत बार वो करा कि ये मेरे सामने क्या आत्मसमर्पण कर दे कफ्फू चौहान, लेकिन कफ्फू चौहान ने ऐसा नहीं किया, बल्कि उसने युद्ध करना उचित समझा और उस युद्ध में कफ्फू चौहान की मृत्यु हुई, ठीक है, उन्होंने वीर गति प्राप्त की। तो अजयपाल ने उनके लिए कहा था कि वीर तुम जीत गए और मैं हार गया, ठीक है। अजयपाल का जो ये उप्पूगढ़ का युद्ध था ये अंतिम युद्ध था, ठीक है, इसको भी ध्यान रखेंगे, अंतिम युद्ध था। और कफ्फू चौहान का एक बहुत प्रसिद्ध वाक्य था, कथन था, वो कहता था कि मैं पशुओं में सिंह और पक्षियों में गरुड़ की भांति हूं, ठीक है, इसीलिए कफ्फू चौहान को गढ़वाल का राणा प्रताप कहा जाता है, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे क्यों कहा जाता है मैंने आपको बता दिया। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं जिया रानी। जिया रानी को कहा जाता है पिंगला या कुमाऊं की लक्ष्मीबाई कहा जाता है। जिया रानी जो थी वो कुमाऊं की वीरांगना थी और इन्होंने तैमूर लंग की सेना के साथ युद्ध किया था, ठीक है। जब तैमूर लंग और जिया रानी की सेना के बीच में युद्ध हुआ तो इसमें विजय हुई थी जिया रानी, ठीक है, और इसीलिए इनको क्या कहा जाता है? कुमाऊं की लक्ष्मीबाई कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दिव्या रावत। दिव्या रावत की बात करेंगे तो सालाना एक करोड़ की कमाई करती हैं ये, और किससे? मशरूम से करती हैं, ठीक है। तो इसीलिए इनको क्या नाम दिया गया? मशरूम गर्ल नाम दिया गया है। और साथ ही ये ना उत्तराखंड में हजारों महिलाओं को रोजगार दे रही हैं, ठीक है। तो जो उत्तराखंड है उनमें भी इनका एक बहुत बड़ा योगदान है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं शिव प्रसाद डबराल। शिव प्रसाद डबराल की जो एक हैबिट थी पहले से ही, वो घुमक्कड़ी थी, घूमने का उन्हें बहुत शौक था, ठीक है। तो उनकी घुमक्कड़ी जिज्ञासा के कारण उनको इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड कहा गया, ठीक है। वो घूमते बहुत ज्यादा थे, जब वो बहुत ज्यादा घूमते थे तो उनको एक और नाम दिया गया, उसे कहते थे, उसे कहते हैं चारण, ठीक है, चारण उन्हें कहा गया। और शिव प्रसाद डबराल ने बहुत सारी रचनाएं की हैं, साथ ही उन्होंने बारह खंडों में उत्तराखंड का इतिहास भी लिखा है, ठीक है, बारह खंडों में।
और इनके दो नाम हैं इनके, चारण और इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड, ठीक है। घूमने के कारण इनको बहुत सारा नॉलेज भी हुआ, कुछ भी आप पूछ लो तो इनको पता रहेगा, तो इसको इसीलिए इनको क्या नाम दिया गया, इंसाइक्लोपीडिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है सुमित्रा नंदन पंत। सुमित्रा नंदन पंत जी का जन्म कौसानी बागेश्वर में हुआ था और साथ ही ये क्या थे, हिंदी साहित्य के छायावादी कवि थे, ठीक है, छायावादी कवि थे ये। और अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी रचनाएं इन्होंने की हैं। साथ ही जो ज्ञानपीठ पुरस्कार था ये इनको मिला था 1968 में और चिदम्बरा के लिए मिला था। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। सुमित्रा नंदन पंत को गोसाई पंत या गुरसई के नाम, गुसाई के नाम से जाना जाता है। साथ ही इनको प्रकृति प्रेमी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, प्रकृति प्रेमी। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा। अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा जो थे वो गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। साथ ही जो लाहौर कांग्रेस अधिवेशन था इसमें इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, उसमें भाग लिया इन्होंने और स्वतंत्रता सेनानी थे, इसीलिए इनको क्या नाम दिया गया, गढ़ केसरी का नाम दिया गया। किसको, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा को, ठीक है, गढ़ केसरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बद्रीदत्त पांडे। जो नेक्स्ट है वो है बद्रीदत्त पांडे। और बद्रीदत्त पांडे की हम बात करेंगे तो कुमाऊं अखबार का संपादन इन्होंने किया। उसके बाद वो अखबार जब बंद हुआ तो इन्होंने शक्ति नाम, नामक साप्ताहिक पत्र निकाला। साथ ही इन्होंने कुली बेगार हो गया, ठीक है, ये सारे जो आंदोलन चले इनको बखूबी से पूरा किया, ठीक है, ये आंदोलन कंप्लीट करे, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, कूर्मांचल केसरी कहा जाता है, ठीक है, कूर्मांचल केसरी के नाम से जाने जाते हैं बद्रीदत्त पांडे। अब लॉजिक देखिए, बहुत सारे बच्चे क्या कंफ्यूज कर लेते हैं, गढ़ केसरी कौन सा है, कूर्मांचल केसरी कौन से हैं। तो एक लॉजिक जो मतलब बहुत बेसिक सा है, अगर हम देखेंगे तो हमें जनरली मिलेगा कि जो बहुगुणा होते हैं वो बेसिकली गढ़वाल क्षेत्र में होते हैं और पांडे कहाँ पे, कुमाऊं क्षेत्र में होते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से लगते हैं जो बहुगुणा वो गढ़ गढ़वाल केसरी, ठीक है, और जो पांडे वो कूर्मांचल केसरी कुमाऊं के, ठीक है। तो इसे याद भी रख सकते हैं इजीली। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं गोविंद बल्लभ पंत। गोविंद बल्लभ पंत को किस नाम से जाना जाता है, हिमालय पुत्र के नाम से जाना जाता है। हिमपुत्र अलग हुआ और हिमालय पुत्र अलग हुआ, इस चीज का ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। गोविंद बल्लभ पंत को क्या कहते हैं, हिमालय पुत्र। अब आप देखिए जो गोविंद बल्लभ पंत थे ये कितनी बार उत्तरा उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री रहे हैं। ये भारत रत्न से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है।
भारत रत्न भी इनको दिया जा चुका है। हैप्पी क्लब की स्थापना इन्होंने की है और साथ ही साथ साइमन कमीशन के विरोध में भाग लेने के लिए गए थे। तो बहुत सारी चीजें हैं जो गोविंद बल्लभ पंत जी से संबंधित है और इनको नाम दिया गया है हिमालय पुत्र का। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं गुमानी पंत। गुमानी पंत को क्या कहा जाता है? लोक रत्न पंत कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं शिवदेव जोशी। शिवदेव जोशी को कहा जाता है कुमाऊं का शिवाजी और कुमाऊं का बैरम खां इन्हें कहा जाता है, ठीक है। कंफ्यूज नहीं करेंगे, कुमाऊं का शिवाजी और कुमाऊं का बैरम खां कहा जाता है शिवदेव जोशी को, और ये हर्षदेव जोशी के पिताजी हैं, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। चलिए, और जो हाँ जो शिवदेव जोशी थे इन्होंने इनको इसलिए शिवाजी बोलते हैं क्योंकि जब रोहेलों ने आक्रमण किया था तो उसका डटकर सामना किया था इन्होंने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फतेहपति शाह। फतेहपति शाह को कहा जाता है गढ़वाल का शिवाजी, ठीक है। शाह जो थे वो ज्यादातर कहाँ पे थे? आपके टिहरी रियासत में थे, गढ़वाल में थे, और इसीलिए इनको क्या कहा जाता है? गढ़वाल का शिवाजी कहा जाता है। मतलब गढ़वाल का शिवाजी कहा जाने का अलग कारण है, लेकिन शाह गढ़वाल में थे तो आप यहाँ से लॉजिक लगा सकते हैं कि इन्हें गढ़वाल का शिवाजी कहा जाता है और शिवदेव जोशी को कुमाऊं का शिवाजी, ठीक है। बाकी हिस्ट्री में हम अलग से इनके बारे में सब पढ़ेंगे, तो अभी मैं फटाफट बताऊंगी, ठीक है। नेक्स्ट है महपति शाह। महपति शाह को कहा जाता है गर्भभंजन, ठीक है। कारण मैंने आपको बताया कि इन्होंने तीन बार क्या करा, तिब्बत पर आक्रमण किया था, तिब्बत पर आक्रमण किया था और इसीलिए इनको क्या उपाधि दी गई, गर्भभंजन की उपाधि दी गई, ठीक है। अब कंफ्यूज कहाँ पे करते हैं आप सब, जब आते हैं माधव सिंह भंडारी। माधव सिंह भंडारी को कहा जाता है गर्भभंजक। क्या कहा जाता है? गर्भभंजक, ठीक है। और जो माधव सिंह भंडारी थे ये महिपति शाह के सेना नायक थे, ठीक है, सेना प्रमुख आप इनको कह सकते हैं। जो माधव सिंह भंडारी थे इनकी बुद्धिमत्ता और वीरता के ये धनी थे और बहुत सारे अगर आप देखेंगे जो इनकी शौर्य और वीरता के चर्चे थे वो मुगल से लेकर तिब्बत राजाओं से लेकर गोरखाओं के बीच सब जगह फैले हुए थे, ठीक है। माना जाता है कि माधव सिंह भंडारी की जो धनुष की टंकार थी उससे पर्वत तक हिल जाते थे। चलिए, जो मलेथा की घटना है उसके बारे में तो आप सब लोग वाकिफ हैं कि जो मलेथा की घटना हुई थी, जब मलेथा में कूल यानी पानी लाने के लिए इन्होंने अपने पुत्र की तक बलि दे दी थी माधव सिंह भंडारी ने, ठीक है। तो इनको क्या नाम दिया गया, गर्भंजक का। और इनके जो राजा थे जहां पे अध्यक्ष रहे हैं सेना के महिपति शाह, उनको गर्भभंजन कहा जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट देख लेते हैं नारायण दत्त तिवारी। नारायण दत्त तिवारी को माना जाता है विकास पुरुष कहा जाता है। नारायण दत्त तिवारी की बात करेंगे तो तीन बार ये रहे यूपी के मुख्यमंत्री और एक बार ये उत्तराखंड के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री बने, ठीक है, नारायण दत्त तिवारी। अब आप देखेंगे जो कुमाऊं मंडल का ज्यादातर विकास हुआ है ना, मतलब आधे से ज्यादा विकास हुआ था नारायण दत्त तिवारी के टाइम पे, ठीक है, तो इसीलिए इनको क्या नाम दिया गया, विकास पुरुष का नाम दिया गया। चलिए नेक्स्ट है चक्रधर जुयाल। चक्रधर जुयाल को कहा जाता है गढ़वाल का जनरल डायर। अब जनरल डायर आपको याद होगा जो जलियांवाला बाग कांड हुआ था तेरह अप्रैल 1919 को, तो जिस प्रकार से उस गोली कांड में जनरल डायर ने गोली चलाने का आदेश दिया था एक जनसभा पे, वैसे ही चक्रधर जुयाल ने ये क्या थे, ये नरेंद्र शाह थे जो टिहरी नरेश नरेंद्र शाह वहां पे दीवान थे, ठीक है, क्या थे, दीवान थे। तो जो तिलाड़ी कांड हुआ था आपको याद हो तीस में 1930 को जो तिलाड़ी कांड हुआ था, ये यहाँ पे लोग क्या हुए थे, वनों की कटाई को लेकर एकत्रित हुए थे, ठीक है, वनों की रक्षा के लिए। तो जो चक्रधर जुयाल था इसने क्या किया और एक आदेश दे दिया कि जो ये लोग एकत्रित हुए हैं इन पर गोली चला दी जाए, ठीक है। माना जाता है सौ से सौ से ज्यादा लोग उसी टाइम मर गए थे और बहुत सारे लोग घायल हो गए थे जिनकी गिनती भी नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए गढ़वाल का जनरल डायर कहा जाता है चक्रधर जुयाल को। नेक्स्ट देख लेते हैं घनानंद खंडूड़ी, ये गढ़वाल के दानवीर कहे जाते हैं और कोई कोई फटाफट हम पढ़ेंगे, ठीक है, जिनके बारे में ज्यादा नहीं है बताने के लिए। नेक्स्ट है विद्याधर सागर नौटियाल, इनको गढ़वाल का प्रेमचंद कहा जाता है, बहुत बड़े साहित्यकार हैं ये, साहित्यकार थे सॉरी, और इन्होंने बहुत सारी रचनाएं लिखी हैं, इसलिए इनको गढ़वाल का प्रेमचंद कहा जाता है, ठीक है। कुछ क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं तो हम लोग सीधे उनको पढ़ेंगे। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं गिरीश तिवारी, जिनको गिरदा उपनाम है इनका, और गौरीदत्त पांडे इनका उपनाम है गौरदा, ठीक है। तो यहाँ पे भी जब क्वेश्चन आता है तो बच्चे गलत कर देते हैं, कभी किसी को मतलब गिरदा और गौरदा में बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो अब आप कैसे टिक करेंगे, जब हम गिरीश लिखते हैं तो छोटी गी आती है और गिरदा में भी छोटी गी आती है, ठीक है। जब हम गौरी लिखते हैं तो गौ डबल ओ की मात्रा, ठीक है, बड़ी ओ की मात्रा, और गौरदा में भी बड़ी ओ की मात्रा, तो इससे याद रखेंगे आप, ठीक है। गिरीश तिवारी यानी गिरदा और गौरीदत्त पांडे यानी गौरदा, ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट है उत्तम दास। उत्तम दास को ढोल सागर का ज्ञाता माना जाता है, क्योंकि आप देखेंगे तो 36 तालों के विशेषज्ञ हैं ये, ठीक है, 36 ताल बजा देते हैं ढोल में, इसीलिए इनको ढोल सागर का ज्ञाता कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं जसवंत सिंह बिष्ट और देवकी नंदन पांडे को हम एक साथ देखेंगे, जैसे हमने ये दो देखे थे, ठीक है।
जसवंत सिंह बिष्ट को पहाड़ का गांधी कहा जाता है और देवकी नंदन पांडे को कुमाऊं का गांधी कहा जाता है, ठीक है। अब फिर वही लॉजिक लगाएंगे हम। जसवंत सिंह बिष्ट, बिष्ट अगर आप देखेंगे तो गढ़वाल क्षेत्र में ज्यादा होते हैं, पांडे देखेंगे तो कुमाऊं क्षेत्र में ज्यादा होते हैं, ठीक है। ये जाति वहां पे ज्यादा होती है। तो बिष्ट पहाड़ का गांधी, पांडे कुमाऊं का गांधी, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं आयरिन पंत। आयरिन पंत को कहा जाता है अल्मोड़ा की बेटी, ठीक है, और साथ ही इनको कहा जाता है पाकिस्तान की बहू, ठीक है, पाकिस्तान की बहू, क्योंकि इनकी जो शादी हुई थी वो पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री लियाकत अली से हुई थी, ठीक है, लियाकत अली खान से इनकी शादी हुई थी, इसीलिए इनको अल्मोड़ा की बेटी और पाकिस्तान की बहू कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं मुकुंदी लाल। मुकुंदी लाल को कहा जाता है गढ़वाल का भीष्म पितामह, ठीक है। नेक्स्ट है तारादत्त गैरोला। तारादत्त गैरोला को कहा जाता है गढ़वाल का महर्षि और साथ ही इनको कहा जाता है गढ़वाल जन जागरण का पितामह, ठीक है। और क्या नाम दिया जाता है इनको? गढ़वाल का जन जागरण का पितामह, ठीक है। ये कवि थे और इन्होंने जो गढ़वाली कवितावली था इसका संपादन किया और जो इनकी रचनाओं का संग्रह था वो था सदेई, सदेई था, ठीक है। और ये किस पर आधारित था? जो गढ़वाली लोक कथाएं होती हैं उस पर इन्होंने ये बनाई थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तारादत्त गैरोला को गढ़वाल का महर्षि और जन जागरण का पिता कहते हैं गढ़वाल का, ठीक है। नेक्स्ट है यशोधर मठपाल, ठीक है। यशोधर मठपाल को क्या कहते हैं? उत्तराखंड का वेदव्यास कहा जाता है। और मठपाल जी ने क्या करा, किस पे काम करा है? पुरातत्व पर शोध कार्य करते थे वो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं iron ball of India Trilok Singh Bashera को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है जसपाल राणा। जसपाल राणा का क्या है उपनाम? गोल्डन बॉय के नाम से इन्हें जाना जाता है, ठीक है। लास्ट है कल्याण सिंह रावत और इनका उपनाम क्या है? मैती, ठीक है। मैती जो आंदोलन इन्होंने स्टार्ट किया था उसी के आधार पर इनको नाम दिया गया उपनाम मैती। तो चलिए ये थे हमारे उत्तराखंड के प्रमुख व्यक्ति और उनके उपनाम थे, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ आया हो और इसके अकॉर्डिंग आप क्या करेंगे, क्वेश्चन आंसर भी बनाएंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए धन्यवाद।